लुओ कियान ने पलकें झपकाईं और जानबूझकर बकवास शब्द पर जोर देते हुए आखिरी शब्द को लंबा कर दिया। आप, किंग क्विंग ने अपनी मुट्ठियां भींच ली और खंडन करने ही वाली थी। अप्रत्याशित रूप से, मूल रूप से शोर मचाने वाला योजना विभाग इस समय अचानक शांत हो गया। ऐसा लग रहा था कि कोई शक्तिशाली गति उसकी ओर आ रही है, जिससे कमरे का माहौल अचानक दमनकारी हो गया है। ceo मुझे नहीं पता कि आश्चर्य से कौन चिल्लाया। किंग क्विंग किंग, जो किसी को मारना चाहती थी, स्तब्ध रह गई और उसने जल्दी से पीछे देखा। फिर उन्होंने म्यू यूंजिन को किसी अज्ञात समय पर अपने विभाग में आते देखा। उसी समय कार्यालय में महिला कर्मचारियों ने म्यू दा की ओर ऐसे देखा जैसे वे किसी को खाना चाहती हों। कई युवा लड़कियां हमेशा भूखी आंखों वाली होती हैं। कुछ लोग मन ही मन आह भी भरते रहे, हे भगवान, ceo वास्तव में कार्यालय में आए थे। बहुत सुंदर हैं। हालांकि युवा ceo म्यू युंजिन को पद पर आया भी एक महीने से भी कम समय हुआ है, लेकिन उन्होंने पहले ही कंपनी में कई महिलाओं को सफलतापूर्वक आकर्षित कर लिया है। चाहे आप शादीशुदा हो या अविवाहित, हर कोई मुदा के इस ceo के बारे में प्रशंसा के साथ बात करता है। वे शादीशुदा महिलाएं इतनी बेशर्म होती हैं कि वे यहाँ तक कह देती हैं कि वे मू यू जिन चुनिक्सियाओ के साथ सेक्स करना चाहती हैं। संक्षेप में, म्यूयुंजिन जहां भी जाता है, वहां असंख्य प्रतिभाएं होती हैं जिन्हें छुपाया नहीं जा सकता, चाहे वह कितनी भी कोशिश कर ले। उस परिचित चेहरे को देखें, आधे महीने पहले वे दोनों एक साथ नहा रहे थे और लगभग। लुओ कियान की सांसें अचानक गड़बड़ा गईं, उसका नाजुक छोटा चेहरा लाल हो गया और उसका दिल जोरों से धड़क रहा था जैसे कि वह बाहर कूदने वाला हो। ceo, आप यहाँ क्यों हैं? अगर कुछ गलत है तो बस हमें अपना आदेश दें। हमारा विभाग निश्चित रूप से वह सब कुछ करेगा जो आपने हमसे करने के लिए कहा है। लियांग वेन अचानक खड़ी हो गए और मुस्कुराते हुए मू युनजिन की ओर चल दिए। ये देखकर किन क्विन क्विन मदद नहीं कर सकी, लेकिन खर्राटे लेने लगी। म्यू यूंजिन ने लियांग वेन की चापलूसी को नज़रअंदाज कर दिया, एक लंबा कदम उठाया और सीधे लुओ कियान की स्थिति में चले गए। उसकी गहरी लेकिन ठंडी नज़र जटिलता के स्पर्श के साथ उस पर पड़ी। लुओ कियान ने तुरंत अपना सिर नीचे किया और अपने हाथों से अपने कपड़ों के कोनों को बेचैनी से रगड़ा। उस रात वह बहुत दुखी लग रहा था। म्यू यूंजिन उसके पास गया, रुका और उसे ऊपर से नीचे तक देखा। हर कोई आश्चर्यचकित होकर सोच रहा था कि ceo और नए लुओ कियान के बीच क्या संबंध है। उनमें से दो स्पष्ट रूप से सबसे असंगत हैं। एक स्वर्ग का गौरवशाली पुत्र है और दूसरा गांव की लड़की जैसा है।
हालांकि म्यू युंजन केवल दो सेकंड के लिए उसके सामने रुका। फिर उसने गंदी मेज को देखा और भौहें चढ़ाईं, यह एक डेस्क है, निजी सामान रखने की जगह नहीं। जब सीईओ म्यूदा ने ये कहा तो हर कोई एक पल के लिए स्तब्ध रह गया और फिर उन्हें होश आया। कोई तुरंत खड़ा हुआ, उत्सुकता से उनके गमले में लगे पौधे ले गया और बहुत माफी मांगी। फिर अन्य लोग खड़े हो गए और अपना सामान मेज पर रख दिया। थोड़ी देर बाद मेज पर केवल किन क्विंकिंग की चीजें बची थीं। ये किसका है? म्यू युंजन ने उदासीनता से देखा। किन क्विंकिंग अभी भी स्तब्ध थी। उसके बगल में एक दोस्त ने उसे टोका और फिर उसने प्रतिक्रिया दी। वह तुरंत मुस्कुराए, अपनी ऊंची एड़ी पर कदम रखा, अपनी कमर घुमाए और आगे बढ़ी, सीईओ, ये चीज़ मेरी है। अभी एक नया व्यक्ति आया है, मुझे नहीं पता, मेरे पास अभी तक इसे साफ करने का समय नहीं है, इसलिए मैं इसे अभी साफ कर दूंगी। जैसे ही वह अपना सामान पैक करने गई, उसने लुओ कियान को देखकर मुस्कुराए और कहा, लुओ कियान, नमस्ते, मैं किन क्विंकिंग हूँ। मैं यहाँ दो साल से काम कर रही हूँ। क्या ऐसा कुछ है जो तुमने नहीं पहना है? समझ में नहीं आया। आप मुझसे पूछ सकते हैं, मेरी सीट वही है। अध्यक्ष महोदय, मैं पहले काम करने जा रहा हूँ। किन क्विंकिंग ने लुओ कियान के प्रति विनम्र होने का नाटक किया, फिर मू यूंजन से बात करने के लिए मुड़े। मैंने सोचा कि उसके इतना कहने के बाद म्यू यूंजन कभी भी उससे कुछ शब्द नहीं कहेगा। परिणामस्वरूप म्यूदा ने उनसे एक शब्द भी नहीं कहा। उन्होंने बस लुओ कियान की ओर इशारा किया और शांति से कहा, आप। उसने केवल एक शब्द कहा और चला गया। लुओ कियान असमंजस में वहीं खड़ी रह गई। उसे नहीं पता था कि उसका क्या मतलब है। लुओ कियान, सीईओ चाहते हैं कि आप उनके कार्यालय में जाएं। गु जेन अचानक प्रकट हुआ और मुस्कुराते हुए लुओ कियान से कुछ कहा। लुओ कियान ने सिर हिलाया, अपना बैग उठाया और योजना विभाग छोड़ दिया। जैसे ही मैं बाहर निकला, मुझे अंदर से एक धमाके की आवाज़ सुनाई दी, जैसे किसी ने गुस्से से पानी का गिलास तोड़ दिया हो। वह तिरस्कारपूर्वक मुस्कुराए, इसे नज़रअंदाज कर दिया और लिफ्ट से सीईओ के कार्यालय की ऊपरी मंजिल पर पहुंच गई। जब वह म्यू यूंजन के कार्यालय में गई, म्यू यूंजन मेज पर बैठा है, नीचे दस्तावेजों को देख रहा है। जब उसने उसे अंदर आते देखा तो बिना सिर उठाए कहा, मेरे लिए एक कप कॉफ़ी बनाओ। ओह! लुओ कियान ने मूर्खतापूर्वक अपना बैग सोफे पर फेंक दिया, चारों ओर देखा, मेज पर रखा कप उठाया और कॉफ़ी बनाने के लिए तैयार हो गई। वह बस दो कदम चली और फिर रुक गई। ऐसा लगता है कि उसे कॉफ़ी बनाना नहीं आता। तो मैं वहीं खड़ी रही, झिझक रही थी और समझ नहीं पा रही था कि क्या करूं।
म्यू यूंजिन बहुत व्यस्त लग रहा था और उसने उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। पंद्रह मिनट बाद तक उसने अपना सिर उठाया, लुओ कियान को ठंडी आंखों से देखा और पूछा, क्या तुमने काफ़ी देख लिया? हुह। लुओ कियान अवाक रह गई। उसे हमेशा लगता था कि वह उसे घूर रहा है। जब आप काफ़ी देख लें तो कॉफ़ी बनाने जाएं। मैं नहीं बना सकती, लुओ कियान ने अजीब ढंग से बात की। उसने कभी भी अंदर कॉफ़ी मशीन का उपयोग नहीं किया क्योंकि उसे डर था कि यह मटमैली हो जाएगी। तुम इतने मूर्ख क्यों हो? ये सुनकर म्यू दा भड़क गए और शिकायत की। म्यू यूंजिन ने लुओ कियान का गला दबा दिया। उसका दिल गुस्से से भर गया और उसने कहा, हाँ, मैं उतनी ही बेवकूफ़ हूँ। चूंकि मैं इतना मूर्ख हूँ, तो आप कॉफ़ी बनाने के लिए मेरा उपयोग क्यों करते हैं? म्यू यूंजिन एक पल के लिए स्तब्ध रह गया और जिस तरह से उसने लोगों का गला दबाया, उससे वह बहुत आश्चर्यचकित थी। उसने अचानक अपने होठों का कोना उठाया, एक अज्ञात मुस्कान दिखाते हुए सिर हिलाया और कहा, हाँ, वह आत्मजागरूक है। मुझे ऐसे कर्मचारी पसंद हैं। मजबूत जनरल के अधीन कोई कमजोर सैनिक नहीं होते। यदि ceo आपको बेवकूफ़ कर्मचारी पसंद हैं, तो क्या इसका मतलब यह है कि आपका आईक्यू भी औसत है? लुओ कियान ने कप को अपने हाथ में पकड़ लिया, भौहें उठाकर उसकी ओर देखा और उसका गला भर आया। म्यू युंजिन की आंखें खुशी से चमक उठीं और उसने अचानक अपने हाथ में मौजूद दस्तावेज को गिरा दिया और लुओ कियान की ओर चल दिया। उसकी आंखों में कुछ बुराई थी। लुओ कियान कूद गई और पीछे हट गई। कुछ कदम पीछे हटने के बाद वह दीवार से टकरा गई और बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं बचा। म्यू युंजिन ने दीवार के सहारे अपने हाथ बढ़ाए, अपना सिर नीचे किया और कप पकड़े हुए भयभीत छोटी महिला की ओर देखा, जिसके होठों के कोने थोड़े ऊपर उठे हुए थे। तुम क्या कर रहे हो? उसकी आक्रामक निगाहों का सामना करते हुए लुओ कियान तुरंत डर गई। उसके डर की अभिव्यक्ति में बदलाव और हार स्वीकार करने की अनिच्छा ने उसे बहुत दिलचस्प बना दिया। ऐसा लगता है कि उसे छेड़ना एक मज़ेदार बात है। उसने एक हाथ मुक्त किया और उसकी सफ़ेद ठुड्डी को ऊपर उठाया। उसकी गहरी आंखें इस समय उसकी घबराहट और घबराहट को प्रतिबिंबित कर रही थीं। म्यू, मिस्टर म्यू, मत। लुओ कियान इतनी घबरा गई कि वह हकलाने लगी, लेकिन उसने अपना सिर नीचे कर लिया था। उसके कोमल होठों को अपने मुंह में ले लिया और धीरे धीरे उसका स्वाद चखा। अच्छा, एक आदमी द्वारा अचानक हमला किए जाने पर लुओ कियान मदद नहीं कर सकी, लेकिन कराह उठी और उसका शरीर थोड़ा कांप गया।
उसका चुंबन धीरे धीरे गहरा होता गया, शुरुआती हल्के चुंबन से लेकर एक जबरदस्त हमले तक, उसकी मिठास को तब तक लूटता रहा जब तक कि उसकी सांसें तेज नहीं हो गईं। लुओ कियान का चेहरा तुरंत पके हुए झींगा की तरह लाल हो गया। वह भ्रमित थी और उसके चुंबन से मोहित हो गई थी, क्योंकि उसे चुंबन का कोई अनुभव नहीं था, वह केवल इसे निष्क्रिय रूप से सहन कर सकती थी। जब तक उसकी सांस लगभग थम नहीं गई, घुटन के एहसास ने उसे अचानक जगा दिया। उसने अपनी आंखें खोली और उसकी सुंदर और कठोर विशेषताओं को देखा और उसे अपने दिल में उलझन महसूस हुई। उसने अपना हाथ बढ़ाया और उसे जोर से धक्का दिया। हालांकि उसका भव्य शरीर एक पहाड़ की तरह है, जिसे किसी भी स्थिति में धकेला नहीं जा सकता। लुओ कियान की त्योरियां चढ़ गईं और वह उसे लात मारने ही वाली थी। उसने पहले ही उसे जाने दिया था, उसके लाल चेहरे को देखकर, जो और अधिक नाजुक और आकर्षक हो गया था, और उसके होठों के कोनों पर एक सुखद मुस्कान दिखाई दी। चुंबन नहीं कर सकते। उसके हाथ फिर से दीवार पर टिक गए, क्लासिक और डोंग मुद्रा में। उसने चिढ़ाते हुए पूछा, उसके स्वर में थोड़ी बुराई थी। लुओ कियान ने उसके लगातार बल प्रयोग से निराश होकर उसे घूर कर देखा। मिस्टर म्यू वास्तव में रोमांटिक जगहों पर अक्सर आते हैं और उनमें चुंबन का कौशल बहुत अच्छा है। ऐसा लगता है कि आप इस चुंबन से बहुत संतुष्ट हैं। क्या आप इसे दोबारा करना चाहते हैं? म्यू युंजिन ने आगे बढ़कर उसके थोड़े लाल और सूजे हुए होठों को थपथपाया। लुओ कियान स्तब्ध रह गई और उसके हाथ में मौजूद कप तुरंत गिर गया। यह म्यू युंजिन के पैर में लगा। जो आदमी अभी मुस्कुरा रहा था उसके हाव भाव अचानक बदल गए। मुझे क्षमा करें, मुझे क्षमा करें, मेरा यह मतलब नहीं था। आधिकारिक तौर पर काम शुरू करने से पहले मैंने अपने बॉस के पैर पर कप से मारा। लुओ कियान को ऐसा लगा जैसे वह मौत की तलाश में थी। वह कप लेने के लिए उत्सुकता से नीचे झुकी, लेकिन वह बरकरार था। वह मदद नहीं कर सकी, लेकिन बुदबुदाने लगी, ceo, आपके कप की गुणवत्ता बहुत अच्छी है। म्यू युनजिन। म्यूदा का चेहरा तुरंत काला पड़ गया। क्या इस महिला को इस बात की परवाह नहीं करनी चाहिए कि उसके पैर ठीक है या नहीं? वास्तव में उसके मन में उसके कप की प्रशंसा करने का विचार आया है। मुझे मुझे कॉफ़ी मशीन के साथ खेलने में सक्षम होना चाहिए। मैं तुम्हारे लिए कॉफ़ी बनाऊं। उसकी निर्दयी अभिव्यक्ति देखकर लुओ कियान भाग गई। वह उत्सुकता से कॉफ़ी मशीन के पास पहुंची और जल्दी जल्दी कॉफ़ी बनाने लगा। आह! थोड़ी ही देर बाद एक चीख सुनाई दी। म्यू यूंजिन की अभिव्यक्ति बदल गई और वह आगे बढ़ा। उसने देखा कि उसने मेज को कॉफ़ी से भर दिया था, कॉफ़ी बीन्स फर्श पर बिखरी हुई थी और कप वहीं पड़ा हुआ था।
संक्षेप में, यह एक गड़बड़ है। आप मेरा कार्यालय नष्ट करना चाहते हैं। म्यू यूंजिन उसके पीछे खड़ा था, उसकी आवाज़ ठंडी थी। लुओ कियान ने अपना सिर घुमाया और देखा कि उसका चेहरा शर्मिंदा था और उसके शरीर पर हर जगह कॉफ़ी थी। मुझे नहीं पता कि उसने ये कैसे किया। म्यूदा को मायोसोफोबिया है और वह इसे बर्दाश्त नहीं कर पाते, जिससे वह थोड़ा चिड़चिड़ा महसूस करते हैं। मुझे खेद है, श्री म्यू, मैं शायद मैं ये काम नहीं कर सकती। आपकी नियुक्ति के लिए धन्यवाद। मुझे डर है कि मैं अपनी वर्तमान स्थिति के लिए योग्य नहीं हूँ। लुओ कियान के गाल लाल थे और उसने जल्दी से माफ़ी मांगी। फिर वह सोफे पर चली गई, अपना बैग उठाया और भाग गई। कॉफ़ी मशीन का उपयोग करना कठिन नहीं है। मुश्किल यह है कि वह म्यू यूंजिन का सामना नहीं कर सकती। मुझे हमेशा लगता था कि उस आदमी की आभा बहुत मजबूत थी, जिससे लोग सांस लेने में असमर्थ थे। इसलिए मैं कुछ भी अच्छा नहीं कर सकती। गू जेन, जिस शिकार में उसकी दिलचस्पी थी वह अचानक भाग गया। सीईओ म्यूदा का मूड खराब था और उनका चेहरा भयानक रूप से उदास था। पिछली बार इस महिला ने अपनी इच्छा दबाने से पहले उसे कई बार बाथरूम में ठंडे पानी से नहलाया। क्या आप अभी भी दौड़ना चाहते हैं? म्यू यूंजिन को महिलाओं के साथ जबरदस्ती करना पसंद नहीं है, लेकिन उसने पाया कि लुओ कियान के मन में उसके प्रति घातक आकर्षण था। ऐसा लगता है कि एक बार जब आप इसमें शामिल हो गए तो आप इसके बिना नहीं रह सकते। इसलिए इस बार उसे जाने देने का उसका कोई इरादा नहीं था। उसने अंदर की पंक्ति को बुलाया, गुजेन को बुलाया और आदेश दिया, उस महिला को तुरंत वापस लाओ। गुजेन शायद ही कभी मू यूंजिन को इतना चिड़चिड़ा देखता हो। भले ही वह गुस्से में है, यह असली गुस्सा है, लेकिन ये पहली बार है कि मैंने उसे इतना चिड़चिड़ा और अपनी इच्छाओं से असंतुष्ट देखा है। हाँ, सीईओ म्यूदा अब थोड़े असंतुष्ट दिखते हैं। सीईओ, मैं तुरंत जाऊंगा। गू जेन पलटा और लुओ कियान को वापस लाना चाहता था। एक मिनट रुकें, पहले उन कॉफ़ी को हटा दें। म्यू यूंजिन ने भौहें चढ़ा ली और फिर से बोला, उसे मायोसोफोबिया है और वह इसे हर सेकंड बर्दाश्त नहीं कर सकता। और उसे यह पसंद नहीं है कि दूसरे उसकी चीज़ों को छुएं। गू जेन अलग है, वह बचपन से ही उसका अनुसरण कर रहा है, अंगरक्षक और सहायक दोनों के रूप में काम कर रहा है। गू जेन अपनी कई चीज़ों का ख्याल रखता है, इसलिए उसके आसपास कोई महिला नहीं है, इसलिए यह अफवाह है कि वह समलैंगिक है और उसका गुजेन के साथ संबंध है। तो गू जेन, जो अभी अभी बाहर गया था, पीछे मुड़ा और टेबल को साफ करने के लिए चला गया।
जब उसने गंदी टेबल देखी तो वह अचानक भ्रमित हो गया। यह मिस लुओ द्वारा किया गया था। हालांकि लुओ कियान के घर छोड़ने के बाद उसने निराशा में फिर से सड़क पर पत्थर मारना शुरू कर दिया। मैंने सोचा कि मैं भाग्यशाली हूं और मुझे अच्छी नौकरी मिल गई, लेकिन अंत में मैं भाग गई क्योंकि मैं ceo से डर गई थी। उसने आगे बढ़कर अपने लाल और सूजे हुए होठों को छुआ और बेबसी से मुस्कुराए। शायद मुझे नहीं आना चाहिए था। वह व्यक्ति न्यू ग्रुप का अध्यक्ष है और वह केवल अस्थायी रूप से मुझ में रुचि रखता है, इसलिए उसने मुझे योजना विभाग में जाने दिया। यदि आप वास्तव में बने रहते हैं तो आप केवल उसके खेलने की वस्तु बन सकते हैं। लुओ कियान अचानक रुकी और आती जाती भीड़ को देखा, बीएमडब्ल्यू में चमकती मुस्कुराती युवा लड़की को देखा और बैटरी कार चला रही साधारण कपड़े पहने अधेड़ उम्र की महिला को देखा। टेकअवे को देखते हुए वह लड़का जो लाल बत्ती मिलने पर भौहें चढ़ा लेता है। उसने दुनिया की विभिन्न स्थितियों को देखा और अचानक थोड़ा भ्रमित महसूस करने लगी। क्या आपने शुरुआत में जिस बात पर जोर दिया था वह उस रात के बाद गायब हो गई। अब तक उसे नहीं पता कि उसका रिश्ता किसके साथ है। भले ही वह एक कोई भी हो, वह नहीं जकंती कि वह कैसा दिखता है। ठीक उसी समय जब लुओ कियान म्यू ग्रुप से कुछ ही दूरी पर स्तब्ध खड़ी थी, फोन में कंपन हुआ। उसने अपना फोन निकाला और नीचे देखा। यह एक अपठित टेक्स्ट संदेश था। जब उसने टेक्स्ट संदेश खोला और उस पर लिखा नंबर देखा तो वह तुरंत भौचक्की रह गई। अब उसके पास तीन हज़ार आठ सौ युआन प्रतियोगिता शुल्क का एक पैसा भी नहीं है। लुओ कियान ने मुड़कर म्यू ग्रुप पर नजर डाली और तुरंत झिझक गया। आधे घंटे बाद लुओ कियान किराए के घर लौट आई और अपने सबसे अच्छे दोस्त ताओ जियाताओ को एक और टेक्स्ट संदेश भेजा। हालांकि कई बार दोस्तों से पैसे उधार लेना अच्छा नहीं होता है, लेकिन वह म्यू के समूह में जाकर खुद को तीन हजार अस्सी युआन में नहीं बेच सकती। कियान कियान, आप वापस आ गए हैं। दादी ने आपकी पसंदीदा मीठी और खट्टी पोर्क पसलियां बनाई हैं। जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला, जी जेन मुस्कुराते हुए बाहर चली गई। दादी, जियोमो कहाँ है? क्या वह अभी तक वापस नहीं आया? अपने परिवार को देखकर लुओ कियान के चेहरे पर अचानक मुस्कान आ गई और उसका पिछला अवसाद दूर हो गया। मैंने कहा कि दोपहर को मेरी क्लास है और मैं वापस नहीं आऊँगा, इसलिए हम बस खा सकते हैं। जी जेन ने हाथ में बैग लिया और पूछा, आज कंपनी के साथ आपका साक्षात्कार कैसा रहा? लुओ कियान ने अपना सिर हिलाया, आह भरी और कुछ नहीं कहा।
ये देखकर जी जेन तुरंत हंसे और सांत्वना दी, अगर इस बार यह काम नहीं करता है तो अगली बार चिंता न करें। हम सक्षम और स्मार्ट हैं, इसलिए हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है अच्छी नौकरी न मिलने के बारे में। लुओ कियान अनिच्छा से मुस्कुराया। उसके जैसे बिना पढ़े लिखे लोग जहां भी जाते हैं, सबसे निचले स्तर से ही ऊपर उठ पाते हैं। दादी, रिब्स बहुत स्वादिष्ट हैं। कमरे में प्रवेश करने के बाद लुओ कियान ने मेज पर मीठी और खट्टी पोकी की रिब्स को देखा और तुरंत लालची हो गई। उसने एक चॉपस्टिक उठाए और बिना इसकी परवाह किए कि यह गर्म है या नहीं, इसे अपने मुंह में भर लिया। वह बुदबुदाया, मैंने लंबे समय से पोर्क रिब्स नहीं खाए हैं, दादी। आप कौन हैं और यहाँ क्या कर रहे हैं? इससे पहले कि लुओ कियान अपना वाक्य पूरा कर पाती, उसने बाहर जी जेन का विस्मयादिबोधक सुना। वह जल्दी से मुड़ी और देखा कि काले कपड़े पहने कई लोग अचानक अंदर आ गए। बिना किसी स्पष्टीकरण के उन्होंने जी जेन को खींच लिया और बाहर चले गए। रुको, तुम क्या कर रहे हो? लुओ कियान अचानक घबरा गई और उत्सुकता से बाहर चली गई। हालांकि जब उसने उसका पीछा किया तो उसे गली में एक चमकदार काली वैन खड़ी मिली। जी जेन को वैन में खींच लिया गया। आप क्या कर रहे हैं? लुओ कियान उत्सुकता से कार को थपथपाने के लिए गया, लेकिन उसे हिंसक तरीके से धक्का दे दिया गया। एक आदमी ने उसे जोर से लात मारी और कहा, अगर तुम चाहती हो कि बुढ़िया जीवित रहे तो आज्ञाकारी रूप से फोन के पास रहो, नहीं तो मैं कल उसे मार डालूंगा। कार तेजी से चली गई। अचानक हुए बदलाव ने लुओ कियान को पूरी तरह से घबरा दिया। मोबाइल फोन, मोबाइल फोन कहाँ है? उसने उत्सुकता से अपने फोन की तलाश की और काफ़ी देर तक देखने के बाद भी उसे फोन नहीं मिला। वह इतनी चिंतित थी कि उसके माथे पर ठंडा पसीना आ गया था। इसी समय एक परिचित घंटी बजी। उसे अभी पता चला कि फोन कुर्सी पर रखे बैग में था। हेलो, लुओ कियान ने फोन उठाया और बिना देखे उसका उत्तर दिया। मिस्टर वांग से दूर भागने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? क्या तुम्हें पता है कि ऐसा करने से हमारी कंपनी को 10 मिलियन युआन का नुकसान हुआ? लुओ शुया की डांट अचानक सुनाई दी, क्या आप जानते हैं कि ऐसा करने से कंपनी गिर जाएगी? अगर कंपनी गिर गई तो मैं क्या खाऊंगा, क्या पीऊंगा और क्या खरीदूंगा? प्रसिद्ध ब्रांड बैग। क्या तुम दादी जी को ले गए? लुओ कियान को तुरंत होश आ गया। हाँ, फोन के दूसरे छोर पर लुओ शुआ ने बेपरवाही से कहा, लुओ कियान, चूंकि आप नहीं जानते कि प्रशंसा कैसे दिखानी है, बस इंतजार करें और जिजेन के शरीर को इकट्ठा करें।
लुओ शुया, तुम आखिर क्या करना चाहते हो? लुओ कियान अचानक घबरा गई। वह महसूस कर सकती थी कि लुओ शुया उसके भागने के कारण पागल हो रही थी और वह वास्तव में जीजेन पर हमला कर सकती थी। इसके अलावा यह महिला हमेशा से पागल रही है। हाँ हाँ हाँ, मैं अब घबरा रहा हूँ। मैं आपको बता दूँ, अगर कंपनी बंद हो गई तो आप इसके बारे में सोचेंगे भी नहीं। लुओ शुया, मुझे बताओ मिस्टर वान कहाँ हैं और मैं उन्हें ढूंढने जाऊंगा। मैं मैं उनका साथ देने का वादा करता हूँ और तुम्हें दादी जी को चोट पहुंचाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। लुओ कियान ने अपने होंठ काटे, उसकी हल्की आंखों में उदासी का स्पर्श था। उसकी बहन पागल है, अगर वह पुलिस को बुलाती है तो लुओ शुया और भी पागल हो जाएगी। मिस्टर वान को आपके प्रेमी ने बहुत समय पहले बर्बाद कर दिया है, लेकिन आप में अभी भी यह कहने का साहस है। यदि आप चाहते हैं कि जी जेन ठीक हो जाए तो मुझे ढूंढने के लिए जिंगशुई पार्क आए। पंद्रह मिनट। हेलो, लुओ शुया ने अपना वाक्य पूरा किया और फोन रख दिया। फोन पर बीपिंग की आवाज़ सुनकर लुओ कियान का चेहरा अचानक बदसूरत हो गया। पंद्रह मिनट बाद लुओ कियान, जिसके पास अपने कपड़े बदलने का भी समय नहीं था, पहले ही जिंगशुई पार्क के लिए टैक्सी ले चुकी थी। वह आगे बढ़ी और अपनी जेब में छिपे मोबाइल फोन को छुआ, किसी भी समय पुलिस को फोन करने के लिए तैयार थी। अन्यथा वह संभवतः लुओ शुया को कैसे हरा सकती थी। अरे, हम यहाँ हैं, इतने आकर्षक कपड़े पहने हुए, आप किसे लुभाने की कोशिश कर रहे हैं? एक ऊंची आवाज आई। लुओ शुया लुओ कियान के पीछे दिखाई दिया। जिंगशुई पार्क में कोई स्पष्ट रूप से सफाई कर रहा था और जो लोग खेलने आए थे वे चले गए थे। लुओ शुया के पीछे काले कपड़े पहने आठ अंगरक्षक थे, धूप का चश्मा पहने हुए, हर एक पिछले से भी अधिक भयावह था। लुओ शुया, दादी जी कहाँ हैं? अगर तुम हिसाब बराबर करना चाहते हो तो मेरे पास आओ। दादी जी को शर्मिंदा मत करो। लुओ कियान ने लुओ शुया को उदासीनता से देखा, उसके दिल में बहुत झुंझलाहट महसूस हुई। मैं विशेष रूप से लुओ शुया से बचने के लिए यहाँ आया था, लेकिन नई जगह अभी भी काफ़ी अच्छी है। लेकिन उसने कभी उम्मीद नहीं की थी कि लुओ शुया इतनी जल्दी उनका नया पता ढूंढ लेगी और दरवाजे पर आ जाएगी। यदि आप चाहें तो जी जेन को देख सकते हैं, लेकिन आपने मुझे पहले धोखा दिया था और जब तक मैं संतुष्ट नहीं हो जाता तब तक आपको इस बार कीमत चुकानी होगी। लुओ शुया ने लाल रंग की पोशाक और चमकदार लिपस्टिक पहनी हुई थी और उसका पूरा मेकअप बहुत आकर्षक थी। जिस तरह से उसने कपड़े पहने हैं, वह अपनी वास्तविक उम्र से कई साल बड़ी लगती है।
दस सेंटीमीटर ऊंची हील्स में उसकी लंबाई लगभग लुओ कियान के बराबर है। हम्फ। लुओ शुया ने ठंडे स्वर में कहा और गर्व से अपनी ठुड्डी उठाई, मैंने सुना है कि जी जेन हृदय रोग से पीड़ित है। अगर हमें उसे उत्तेजित करने के लिए कुछ मिल जाए, भले ही वह मर जाए, हम नहीं होंगे जवाबदेह ठहराया गया। यह मेरी जिम्मेदारी है, है ना? लुओ शुआ, तुम्हारी जो भी शर्तें हों, बस कह दो। लुओ कियान ने अपने दांत पीस लिए, अपनी मुठ्ठियां जोर से भींच ली और लुओ शुया की ओर गुस्से से देखा। ठीक है, ये वास्तव में कठिन नहीं है। लुओ शुया अचानक मुस्कुराए और अपनी भौहें ऊपर उठाईं और कहा, सबसे पहले तुम पहले अपने कपड़े उतारो और कहो कि तुम एक स्टूपिड हो जो पुरुषों को बहकाना पसंद करती है। मैं इसे अपने मोबाइल फ़ोन पर रिकॉर्ड करूंगी। अगले दिन मैंने देखा कि मेरे पीछे कोई अंगरक्षक नहीं था। जब तक आप एक एक करके उनकी सेवा करते हैं और उन सभी को एक बार सहने देते हैं, आप परीक्षा पास कर लेंगे। आपने क्या कहा? लुओ कियान का चेहरा अचानक बेहद पीला पड़ गया। चिंता मत करो, मैंने अभी तक बोलना समाप्त नहीं किया है। मुझे पता है कि तुम घटिया हो, लेकिन जब तुम किसी आदमी के बारे में सुनती हो तो इतनी चिंतित नहीं होती हो। लुओ शुया ने गर्व से शाप दिया और जारी रखा, एक तीसरी शर्त भी है। उनकी सेवा करने के बाद तुम्हें जमीन पर घुटनों के बल बैठना होगा और भौंकना सीखना होगा, इसे स्वीकार करो। मैं एक कुतिया हूँ। जब तक आप इन तीन शर्तों को पूरा करते हैं, मैं आपके और जी जेन के लिए फिर कभी परेशानी पैदा नहीं करूंगी। ये कैसा रहेगा? लुओ शुआ, बहुत दूर मत जाओ। लुओ कियान इतना गुस्से में थी कि वह मुश्किल से बोल पा रही थी। बकवास बातें बंद करो, अगर तुम यह नहीं करना चाहते तो करोगे तो ज़्यादा मजा आएगा। मेरे पास यहाँ तुम्हारे साथ जाने का समय नहीं है। अगर तुम नहीं करोगे तो ऐसा करो, बाहर निकलो और जिजेन का शव लेने के लिए तैयार हो जाओ। लुओ शुया उससे उलझना नहीं चाहती थी, वह बस उसे जल्द से जल्द शर्मिंदगी में देखना चाहती थी। लुओ शुया की आंखों से नफरत फूटती देखकर लुओ कियान ने अपना दाहिना हाथ अपनी जेब में डाल लिया। उसने अपना दिमाग इस हद तक नहीं खोया है। उसे पकड़ो। अप्रत्याशित रूप से लुओ शुया ने पहले ही उसका इरादा जान लिया था। कोई आया और उसका मोबाइल फोन छीनना चाहता था। संघर्ष के दौरान लुओ कियान का सेल फोन जमीन पर गिर गया। चूंकि यह महिला बहुत अपमानजनक है, तो आगे बढ़ें और उसे बताएं कि मुझे अपमानित करना कैसा लगता है। लुओ शुया। लुओ शुया दो कदम पीछे हट गई और कुछ अंगरक्षकों को रास्ता दे दिया। कई अंगरक्षक तुरंत एकत्र हो गए और लुओ कियान के कपड़े जोर जोर से फाड़ दिए।
मुझे जाने दो, जाने दो, तुम जानवरों। लुओ कियान को जमीन पर गिरा दिया गया और उसने कड़ा संघर्ष किया। हालांकि वह कमजोर थी और इतने सारे लोगों का सामना करते हुए उसकी शारीरिक शक्ति धीरे धीरे समाप्त हो गई थी। लेकिन वह नहीं जानती थी कि उसने गलती से अपने सेल फोन पर एक नंबर डायल कर दिया था जो जमीन पर फेंका हुआ था। फोन के दूसरी तरफ म्यू युंजिन एक मीटिंग में था और उसका फोन बजता रहा। उसने उसे बाहर निकाला और देखा, भौहें सिकोड़ ली, हाथ उठाकर सबको रुकने का इशारा किया और फिर फोन का जवाब देने के लिए बाहर चला गया। सम्मेलन कक्ष में सभी वरिष्ठ अधिकारी इसे आश्चर्य से देख रहे थे। बैठक के दौरान ceo कभी भी फोन का जवाब नहीं देते, चाहे वह कोई भी हो। इस बार ऐसा कौन है जिसके पास इतना चेहरा है कि ceo अपवाद कर सकता है? हालांकि मू युनजिन, जो सम्मेलन कक्ष से बाहर चले गए और फोन का जवाब दिया, ने छोटी महिला के हृदय परिवर्तन को नहीं सुना, लेकिन उसके हताश रोने को सुना। बिल्कुल उस दिन की तरह जब मिस्टर वांग ने उसे धमकाया था। उस समय से भी अधिक गंभीर। अचानक मुझे आंसुओं से लथपथ उस नाजुक छोटे से चेहरे की याद आ गई। म्यू युनजिन अचानक क्रोधित हो गया और सम्मेलन कक्ष में चिल्लाया, गु जेन। असिस्टेंट गु अपने चेहरे पर भ्रमित भाव लेकर बाहर चला गया। मुझे नहीं पता कि ceo को क्या हुआ। मेरा स्वभाव हाल ही में अस्थिर लग रहा है, शायद यह मेरी असंतुष्ट इच्छाओं के कारण है। तुरंत उसके स्थान की जांच करें और लोगों को वहां ले जाएं। म्यू युंजिन ने आदेश दिया और लिफ्ट से नीचे उतर गया। काली मैबैक तेजी से चली गई। गु जेन, ऐसा लगता है कि ceo इस बार उन्हें सचमुच पसंद करते हैं। मुझे जाने दो, जाने दो। पार्क में लुओकियान अभी भी सख्त संघर्ष कर रही थी। भले ही उसे उन लोगों द्वारा जमीन पर फेंक दिया गया था, लेकिन उसका अपने भाग्य को स्वीकार करने का कोई इरादा नहीं था। लड़ाई के दौरान उसके बाल टूट गए, कपड़े फट गए और शरीर पर जगह जगह घाव हो गए। बेवकूफ़ों का एक समूह, यहाँ तक कि एक महिला भी उनसे नहीं निपट सकती। तुम्हें बड़ा करने का क्या फ़ायदा? अगर तुम उसे नीचे नहीं गिरा सकते तो बाहर निकल जाओ। लुओ शुआ तब क्रोधित हो गई जब उसने देखा कि गतिरोध इतने लंबे समय तक बना रहा और अंगरक्षकों का एक समूह लुओ कियान को नहीं हटा सका। उसकी बातें सुनने के बाद अंगरक्षकों में से एक ने तुरंत लुओ कियान की ओर देखा और शाप दिया, फिर अपना सिर नीचे किया और उसकी कमर पकड़ ली और बेईमानी से अपना हाथ बढ़ाया।
उस आदमी की हरकत को महसूस करते हुए लुओ कियान तुरंत चिल्लाए, अपना शरीर घुमाया और पार्क में बजरी वाली सड़क पर लुढ़क गई। उसने ऊपर देखा और अचानक उसे अपने बगल की घास में एक ईंट दिखाई दी। हताशा में उसने ईंट उठाए और उस व्यक्ति को थपथपाया जो उसके ऊपर गिरा था। जैसे ही फोटो ली गई, उसके चेहरे पर खून के छींटे आ गए। कई अंगरक्षक स्तब्ध रह गए। जिस अंगरक्षक के माथे पर उसने तमाचा मारा वह सीधे उसके ऊपर गिर गया और निरुत्तर हो गया। लुओ कियान स्तब्ध रह गई और उसकी आंखें डर से चौड़ी हो गईं। उसने उसने किसी को मार डाला। ये देखकर लुओ शुया तुरंत चिल्लाया, यह एक हत्या है, जल्दी आओ, यह एक हत्या है। जब वह इस तरह चिल्लाई तो लुओ कियान और भी घबरा गई। अन्य अंगरक्षक भी स्तब्ध थे, उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। लुओ कियान अचंभित होकर जमीन से उठी और अपना सिर हिलाते हुए बोली, नहीं, मेरा यह मतलब नहीं था, मेरा इरादा उसे मारना नहीं था, मैंने ऐसा नहीं किया था। उद्धरण चिन्ह। जमीन पर पड़े शख्स को देखने पर पता चला कि पूरी जमीन पर खून बह रहा है। उसका दिमाग खाली हो गया। लुओ कियान, तुम तुमने किसी को मार डाला, बस रुको और जेल जाओ। लुओ शा पास आई, उसकी बांह पकड़ ली और बेतहाशा मुस्कुराई। अगले ही पल मैं उस तक पहुंचना चाहता था और उसे मारना चाहता था, लेकिन जैसे ही उसने अपना हाथ बढ़ाया, उसे किसी ने रोक दिया। म्यू यूनजिन, जो जल्दी से वहां पहुंचा, आगे बढ़ा और लुओ कियान को अपनी बाहों में खींच लिया। उसने लुओ शुया को ठंडी आंखों से देखा और कुछ नहीं कहा। आप आप कौन हैं? अचानक सुंदरता को बचाने के लिए कोई हीरो बनकर सामने आया। लुओ शुया एक पल के लिए भ्रमित हो गई। उसने म्यू यूंजिन को ऊपर से नीचे तक देखा। एक अमीर महिला के रूप में वह अभी भी लोगों पर अच्छी नज़र रखती है। म्यू यूंजिन ने जो पहना है उसे देखकर ही आप बता सकते हैं कि इस व्यक्ति की स्थिति असाधारण है। तो वह तुरंत झिझकी, मेरी औरत को चोट पहुंचाई। म्यू यूंजिन ने कांपते हुए लुओ कियान को अपनी बाहों में पकड़ लिया और लुओ शुया को थोड़ी हिकारत से देखा। लुओ शुया ने गंभीरता से उसकी ओर देखा। एक आदमी का ठंडा और अनियंत्रित रूप सबसे आकर्षक होता है। उसे अचानक थोड़ी ईर्ष्या हुई। लुओ कियान इतने शीर्षस्थ व्यक्ति से मिलने के लिए इतना भाग्यशाली कैसे हो सकता है? सर, आपने मुझे गलत समझा होगा। लुओ शुया मुस्कुराए, लुओ कियान की ओर इशारा किया और कहा, यह मेरी बहन है, लेकिन वह दिन भर बाहर घूमती रहती है, पुरुषों को बहकाती है, हमारे परिवार की पारिवारिक परंपरा को बर्बाद कर रही है और नीचे ला रही है परिवार के माता पिता। मैं बहुत गुस्से में था, इसलिए मैं सिर्फ उसे घर ले जाने के लिए अंगरक्षक लाया था, उसे धमकाने के लिए नहीं।
म्यू यूंजिन ने बात नहीं की। लुओ शुआ म्यू यूंजिन का हाथ पकड़ने के इरादे से आगे बढ़ा। यहाँ से चले जाओ, मु युंजिन ने नाराजगी जताई और ठंडे स्वर में चिल्लाया। उसे अजीब महिलाओं द्वारा उसे छूने से नफरत है। लुओ शुया का फैला हुआ हाथ तुरंत जम गया, उसका चेहरा बदसूरत दिखने लगा। हालांकि यह आदमी अच्छा दिखता है, फिर भी वह लुओ परिवार की बेटी है। उसके साथ इस तरह का व्यवहार करने के लिए इस आदमी के पास क्या योग्यता है? लुओ शुआ, जो अहंकारी थी, तुरंत नाराज हो गई और उपहास किया, यह हमारा पारिवारिक मामला है, मुझे डर है कि आपको हस्तक्षेप करने का कोई अधिकार नहीं है। इतना कहने के बाद वह लुओ कियान के फटे कपड़े खींचने के लिए ऊपर गई। गु जेन पहले ही लोगों के साथ आ चुका है। म्यू युंजिन ने गु जेन पर नजर डाली। गु जेन तुरंत आगे बढ़ा और लुओ शुया की कलाई पकड़ने के लिए आगे बढ़ा। म्यू यून जिनजे ने कुछ नहीं कहा। वह लुओ कियान को लेने के लिए नीचे झुका और सड़क किनारे खड़ी अपनी कार की ओर चल दिया। ड्राइव। उसकी नज़र सड़क किनारे खड़े अंगरक्षक पर पड़ी। तुरंत एक अंगरक्षक गाड़ी चलाने के लिए ऊपर गया और जानबूझकर आगे और पीछे की सीट के बफल्स को नीचे कर दिया। लुओ कियान वास्तव में डर गई थी जब उसने पहली बार किसी को ईंट से मारा था और वह अभी भी कांप रही थी। कार में बैठने के बाद मु युंजिन ने उस व्यक्ति को सीट पर फेंक दिया और उदासीनता से देखता रहा। लुओ कियान को बचाना एक बात है, यह महसूस करना दूसरी बात है कि यह महिला मुसीबत में है। वहां पर गु जेन अभी भी लुओ शुया के साथ गतिरोध में था। तुम क्या कर रहे हो? मुझे जाने दो। मुझे छूने के लिए तुम्हारे पास क्या योग्यता है? अपने गंदे हाथ हटाओ। लुओ शुया हमेशा थोड़ी आक्रामक रही है और अगर वह अपना पैर आगे बढ़ाती है तो वह गु जेन को लात मार देती है। ये देखकर गु जेन की आंखें ठंडी हो गईं और उसने लुओ शुया को बाहर धकेलने के लिए बल प्रयोग किया। लुओ शुया ने ऊंची एड़ी पहनी हुई थी और मजबूती से खड़ी नहीं हो पा रही थी। घबराहट में वह जमीन पर गिर पड़ी। आप कौन हैं? आपने मुझे उकसाने की हिम्मत की। क्या आप जानते हैं कि मैं लुओ परिवार की बेटी हूँ? मेरे पिता आपको जाने नहीं देंगे। लुओ वानचेंग का जन्म एक गैंगस्टर के रूप में हुआ था और उनकी बेटी भी बहुत दबंग और वहशी थी। लुओ परिवार, इन दो शब्दों को सुनकर गु जेन ने तुरंत भौहें चढ़ा ली। ये देखकर लुओ शुया अचानक गर्व से मुस्कुराई, तुम इतने डरे हुए क्यों हो?
यदि तुम बुद्धिमान हो तो उस लुओ कियान को मेरे पास वापस भेज दो, अन्यथा तुम्हारी हालत बेहतर होगी। गू जेन ने एक जोकर की तरह लुओ शुया की ओर देखा और दो शब्दों में शाप दिया, बीमार। उसके बाद वह चला गया। लुओ परिवार सिर्फ एक छोटी सी कंपनी है। आप वास्तव में क्या सोचते हैं कि आप कौन हैं? जब कार विला के पास आ रही थी, लुओ कियान वापस होश में आई। उसने मू युंजिन पर एक नज़र डाली और स्तब्ध रह गई। क्या तुम जाग रहे हो? म्यू युंजिन ने अपनी टाई खींची, कैजुअल लुक के साथ सीट पर बैठ गया और हल्के से उसकी ओर देखा। उसकी आवाज़ ठंडी थी। मास्टर म्यू, आप यहाँ क्यों हैं? चार बार गिनती करते हुए इस आदमी ने चौथी बार उसे बचाया है। कभी कभी जीवन में होने वाली मुठभेड़ों को स्पष्ट रूप से समझाना कठिन होता है। गुजर रहा हूँ। हालांकि वह विशेष रूप से लोगों को बचाने के लिए आए थे, सीईओ म्यूदा ने हल्के ढंग से कहा, मैं मूल रूप से पार्क में आराम करना चाहता था, लेकिन कौन जानता था कि मैंने सुअर को मारने की आवाज़ सुनी है। मार डालो, सुअर मार डालो। लुओ कियान आश्चर्यचकित थी। उसके मूर्खतापूर्ण रूप को देखकर मू युंजिन का मूड अचानक बहुत बेहतर हो गया और पिछली चिड़चिड़ापन भी गायब हो गया। क्या आप जिस सुअर के बारे में बात कर रहे हैं वह मेरे बारे में है? लुओ कियान ने देर से प्रतिक्रिया व्यक्त की। उसके अलावा उस समय और कौन चिल्ला रहा होगा? शायद। म्यू युंजिन ने सीट पर दस्तक दी और अपने मुंह के कोनों को थोड़ा ऊपर उठाया। लुओ कियान को अचानक शर्मिंदगी महसूस हुई और उसने चुपचाप अपना सिर नीचे कर लिया। उसके चेहरे पर लगे खून को म्यू युंजिन ने साफ कर दिया है। म्यू दा, जिन्हें मायोसोफोबिया है, उनकी गंदी नज़र बर्दाश्त नहीं कर सकते। आह! जैसे ही कार विला के सामने पहुंची, लुओ कियान अचानक बोली। सामने गाड़ी चला रहा बॉडीगार्ड चौंक गया और उसने ब्रेक लगा दी। म्यू यूंजिन को क्षण भर के लिए झटका लगा और वह लगभग सामने वाले फेंडर से टकराया। उसका चेहरा तुरंत काला पड़ गया। मुझे क्षमा करें। अंगरक्षक इतना डरा हुआ था कि वह जल्दी से बोला। म्यू युंजिन ने लुओ कियान की ओर देखा, भौहें चढ़ाई और कहा, तुम्हारा नाम क्या है? क्या तुम्हें डर है कि मुझे यहाँ तुमसे प्यार हो जाएगा? लुओ कियान, मैंने मैंने किसी को मार डाला। प्यारी कियान गुलियांग अभी अभी होश में आई है। वह लोगों को ईंट से पीट पीट कर मार डालती दिखती थी। क्या गलत है? म्यू यूंजिन थोड़ा भ्रमित था। मार डालो, किसी को मार डालो। लुओ कियान ने उत्सुकता से अपनी आस्तीन पकड़ ली और रोते हुए कहा, ये सच है।
मैंने उस आदमी को ईंट से पीट पीट कर मार डाला। उसे मौत की सजा दी जाएगी। कोई निलंबित सजा नहीं है। उसे मौत की सजा दी जाएगी, तुरंत मार दिया गया। सही है। मू युंजिन को कुछ समझ में आया। उसने आगे बढ़कर अपने माथे के बालों को सहलाया, सिर हिलाया। हाँ, तुरंत इसे अंजाम दो, एक गोली और तुम्हारी जान चली जाएगी। इस बेवकूफ़ को ज़्यादा से ज़्यादा बेहोश कर दिया जाएगा। फिर मुझे क्या करना चाहिए? क्या मुझे आत्मसमर्पण कर देना चाहिए? लुओ कियान, जिसने पहले कभी ऐसी किसी चीज़ का सामना नहीं किया था, उसकी आंखों में गहरा डर था। म्यू युंजिन को वह बहुत दिलचस्प लगी। वह इसके बारे में गंभीरता से सोचने लगा। आप मुझसे भीख मांगने पर विचार कर सकते हैं। क्या आप कृपया मुझे मृत्युदंड से छूट दे सकते हैं? शायद। ये सुनकर लुओ कियान ने तुरंत म्यू युंजिन की आस्तीन पकड़ ली और दयनीयता से कहा, कृपया। म्यू युंजिन, सिर्फ ये दो शब्द। मास्टर म्यू, मैं मर नहीं सकती। जब तक यह मुझे जीने की इजाज़त देता है, मैं कुछ भी कर सकती हूँ। लुओ कियान ने बेताबी से म्यू युंजिन की आस्तीन पकड़ ली और उसे पकड़ लिया। उसे मरना नहीं चाहिए। उसकी एक दादी और एक छोटा भाई भी है। वह मर जाएगी, वे क्या करेंगे? सहित। म्यू युंजिन ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा। उसकी आंखें उसकी छाती पर टिकी थीं, ये स्वतः स्पष्ट था। लुओ कियान को तुरंत कुछ समझ आया। वह बेबसी से मुस्कुराए और धीरे से अपनी आस्तीनें ढीली कर दी। ये देखकर मू युंजिन अचानक भौहें चढ़ गईं। यह महिला वास्तव में प्रशंसा करना नहीं जानती। जब भी इस बात का जिक्र होता है तो वह झिझकती है। क्या ऐसा हो सकता है कि मैं इतना बुरा था कि मैं उसका ध्यान आकर्षित नहीं कर सका? अन्य महिलाओं ने हमेशा म्यूदा पर हमला किया है, लेकिन उन्होंने हमेशा उन्हें अस्वीकार कर दिया और उन्हें नज़रअंदाज कर दिया, जिससे कई महिलाओं के दिलों को ठेस पहुंची। एकमात्र महिला जिसे वह पसंद करता है वह लुओ कियान है। लुओ कियान एक विशेष मामला है। उससे मिलना एक बाघ से मिलने जैसा है। यंग मास्टर म्यू, आपने मुझे चार बार बचाया। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ रहूं, तो भी ये बहुत ज़्यादा नहीं है। मैं बस महसूस करता हूँ। लुओ कियान मुस्कुराए और झिझक गई। मैं सिर्फ ये सोचता हूँ कि चूंकि आपके पास इतनी अच्छी स्थिति है, तो आपके आसपास कई उत्कृष्ट महिलाएं होंगी, और मैं अब कुंवारी नहीं हूँ, इसलिए आपको डर नहीं है मैं गंडिया हो। तुम, उसे अभी भी गलती से अपनी वर्जिनिटी खोने का डर सता रहा है। वह हमेशा एक रूढ़िवादी व्यक्ति रही है। मुझे हमेशा लगता है कि मैं अब दूसरों के लिए भी अच्छी नहीं हूँ, म्यू यूंजिन जैसे उत्कृष्ट व्यक्ति की तो बात ही छोड़ दीजिए।
अगर वह ऐसा चाहता तो बहुत सारी मासूम लड़कियां होती जो उस पर टूट पड़ती। म्यू युंजिन जटिल अभिव्यक्ति के साथ थोड़ा चौंका। मुझे उम्मीद नहीं थी कि वह इस बात को लेकर हमेशा चिंतित रहेगी। आज भी कितनी लड़कियां इस बात की परवाह करती हैं। ये सिर्फ फिल्म की एक परत है, लेकिन एक आदमी के दृष्टिकोण से मुझे अभी भी परवाह है। हालांकि एक पुरुष ऐसा नहीं कहता है, लेकिन वास्तव में वह अपनी महिला की पहली बार की देखभाल के बारे में बहुत परवाह करता है और इसके बारे में बहुत दृढ़ भी रहता है। आपने इसे पहली बार किसे दिया? अपने प्रेमी को? सीईओ म्यूदा ने जानबूझकर मूर्ख होने का नाटक किया और पहली बार लुओ कियान के बारे में पूछा। यह एक चोर की तरह है जो चोर को पकड़ने के लिए चिल्ला रहा है। वह स्पष्टतः अपराधी है।